Students, Dr.Bhawana JHS Mohanpur. जैसा कि हम सबको विदित है, इम्पॉर्टेंट डेज दिए हुए हैं हमारे शिक्षण संग्रह कंपेंडियम में। इनको हमें आदेश है, अभी तो हम ऑनलाइन कर रहे हैं, कि हमें ये स्टूडेंट्स को रोज़ प्रार्थना सभा में जिस भी दिन कुछ मनाया जाता है उसके विषय में बच्चों को अवगत कराना है। आज हमारा है 24 अक्टूबर। 24 अक्टूबर यूएनओ डे। यूएनओ मतलब United Nation Organise Organisation Day, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस। आइए देखिए ये क्या है। The United Nations officially come into existence on 24 October 1945। सबको पता है 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध चला था। उस विश्व युद्ध के बाद सभी देश मिलकर सामने आए और उन्होंने एक संगठन बनाया ताकि कुछ ऐसे नियम बनाए जाएं ताकि फिर से विश्व में ऐसी स्थिति ना आ पाए। तो आज भी जब कोई देश किसी या किसी समस्या से उलझता है तो ये सारे जो संयुक्त राष्ट्र हैं ये मिलकर एक कोई फैसला लेते हैं जो कि पूरे विश्व के हित में होता है। In 1944, United Nations General Assembly declared 24 October the anniversary of United Nations. The United Nations is an international organization founded in 1945 after Second World War by 51 countries. इसमें 51 कंट्रीज जो हैं वो इसके सदस्य थे उस समय, अब बढ़ चुके हैं। Committed to maintaining international peace and security, developing friendly relations among nations. एक पूरा अंतर्राष्ट्रीय शांति के लिए यह कार्य किया गया। And promoting social progress, better living standards and human rights, जिसमें कि एक अच्छा जीवन जीने का हर व्यक्ति को एक मानव अधिकार हो। संयुक्त राष्ट्र संघ अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका उद्देश्य ये उल्लेख है कि अंतर्राष्ट्रीय कानून को सुविधाजनक बनाने के सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, मानव अधिकार और विश्व शांति के लिए कार्यरत है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में संयुक्त राष्ट्र अधिकार पत्र पर 50 देशों के हस्ताक्षर होने के साथ हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के विजेता देशों ने मिलकर इसे स्थापित किया था ताकि युद्ध की स्थिति आगे ना बन पाए। वर्तमान में 193 देश इसमें शामिल हैं।
यह एक संगठन है, स, सभी को ज्ञात है और नहीं है तो हम लोगों को बेटा जानना है कि इस संगठन के ही अनुसार विश्व शांति या कोई भी बड़ा देश छोटे देश को अगर परेशान करता है या उससे कुछ भी छीनने की कोशिश करता है तो ये सभी देश मिलकर उस छोटे देश की मदद कर सकते हैं ताकि कोई भी उस छोटे देश के अधिकारों का हनन ना कर सके। धन्यवाद।